अगर आपने एक 3rd AC के क्लास वाला वेटिंग वाला टिकट लिया है, अगर चार्ट प्रिपरेशन होने के बाद भी confirm नहीं हो पाता है तो क्या आप इसे ट्रेवल को कर सकते हैं या फिर नहीं, क्या है रेलवे के गाइडलाइन, सारा कुछ मैं आपको आज की इस वीडियो में पूरा डिटेल में बताने वाला हूं। साथ के साथ आपको इस वीडियो को स्किप करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, वीडियो यहीं से स्टार्ट होने वाला, तो आइए चलिए शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों आपके पास जो वेटिंग वाला टिकट है ये दो ही टाइप का हो सकता है, या तो उसको आपने ऑनलाइन मोड से बुक किया हो या फिर उसको आपने रेलवे के काउंटर से जाके लिया हो। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं फर्स्ट सिनेरियो के बारे में कि आपके पास जो 3rd AC का Waiting Ticket है उसको आपने ऑनलाइन मोड से बुक किया था, अगर चार्ट प्रिपरेशन के बाद भी वेटिंग में रह गया तो इस सिचुएशन में क्या होने वाला है। तो दोस्तों आप उस Waiting Ticket के साथ जर्नी नहीं कर सकते हैं। दोस्तों रेलवे में ऑनलाइन Waiting Ticket मान्य नहीं है। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको वहां पर रेलवे विदाउट टिकट कंसीडर करेगा और आपके ऊपर विदाउट टिकट वाले पेनल्टी के चार्जेस को लगाएगा, क्योंकि दोस्तों ऑनलाइन Waiting Ticket अगर confirm नहीं होता है तो रेलवे उसको ऑटोमेटिकली कैंसिल करके आपका पूरा पैसा 60 प्लस जीएसटी पर पैसेंजर कट करके सीधे सीधे आपके बैक टू सोर्स अकाउंट में रिफंड कर देती है। अभी हम लोग समझते हैं कि आपके पास जो 3rd AC वाला टिकट था चार्ट प्रिपरेशन के बाद भी वो वेटिंग में रह गया, लेकिन उसको अगर आपने रेलवे के काउंटर से जाके लिया था तो उस सिचुएशन में क्या होने वाला है। तो दोस्तों जी हाँ, बिल्कुल आप अपने उस काउंटर वाले वेटिंग की टिकट के साथ जर्नी कर सकते हैं, लेकिन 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 यहां पर आपको रेलवे के तीन गाइडलाइन को फॉलो करना पड़ेगा। अगर आप इन तीन गाइडलाइन को फॉलो नहीं करेंगे तो आपके ऊपर यहाँ पे फाइन लगा दिया जाएगा। बात करते हैं हम लोग सबसे पहली कंडीशन के बारे में। तो आपने जो 3rd AC वाला Waiting Ticket अपना काउंटर का लिया है उसको लेके आप 3rd AC में ट्रेवल कर सकते हैं। सबसे पहली कंडीशन में आपको अगर कोई भी फ्री सीट दिखती है आप उस पर बैठ के इजिली ट्रेवल कर सकते हैं, यहाँ पे कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। लेकिन उस confirm सीट वाला अगर पैसेंजर आ गया तो आपको सीट को वहां पे खाली करना पड़ेगा। अब हम लोग बात कर लेते हैं दूसरी टर्म्स एंड कंडीशन के बारे में। तो मान लीजिए कि अगर आपकी ट्रेन में कोई भी एक पैसेंजर एब्सेंट हो जाता है या फिर बहुत बार लोगों की ट्रेन भी छूट जाती है, तो कोई भी ऐसा सिनेरियो है अगर कोई भी एक पैसेंजर एब्सेंट हो गया है तो आप टीटी को रिक्वेस्ट करके उस खाली सीट को अपने ऊपर अलॉट करा सकते हैं और बिल्कुल मजे के साथ आप अपनी जर्नी को कर सकते हैं। अब हम लोग फाइनली बात कर लेते हैं तीसरी और सबसे लास्ट कंडीशन के बारे में। तो अगर आपने इसको इग्नोर किया तो यहाँ पे आप रेलवे में पक्का फाइन भरेंगे, बिल्कुल ध्यान से समझिएगा। मान लीजिए कि आपके कोच में कोई भी एक सीट फ्री है ही नहीं, ना ही कोई पैसेंजर एब्सेंट हुआ, ना ही किसी की ट्रेन छूटी, मतलब किसी भी तरीके से यहाँ पे आपकी कोच में कोई भी जगह नहीं है, तो उस सिचुएशन में आप 3rd AC में भीड़ नहीं लगा सकते। उस सिचुएशन में क्या होगा, आपको जो टीटी है चाहे तो एक स्लीपर की कोच या फिर अनरिजर्व कोच में भेज सकते हैं, जिसको नॉर्मल भाषा में लोग जनरल डब्बा या फिर चालू डब्बा के नाम से जानते हैं। उस सिचुएशन में आपको उसमें भेजा जा सकता है। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो यहाँ पे आपको ऊपर फाइन लगाए जाएंगे। हालांकि आपको उस जनरल डब्बे में कोई भी अलग से चार्ज नहीं लिया जाएगा, क्योंकि आपके पास एक काउंटर वाला Waiting Ticket है, तो आप जर्नी तो कर सकते हैं, लेकिन आपको उस चालू डब्बे या फिर जनरल डब्बे जो भी आप कह लीजिए, जिसको बहुत सारे लोग टू एस भी कहते हैं, उसमें आपको भेजा जा सकता है। तो उसमें जाने के लिए आप बिल्कुल तैयार रहिएगा, तभी आप उस काउंटर वाले Waiting Ticket के साथ जर्नी करने की सोचेगा। दोस्तों उम्मीद करता हूं बिल्कुल कम शब्दों में मैंने आपको समझा दिया 3rd AC की Waiting Ticket से जर्नी करने के लिए सारे रूल्स एंड रेगुलेशन को। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो के लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए होएगा तो सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी ऐसी नॉलेजेबल वीडियो लेके आता रहता हूं। मैं मिलता हूं आपसे अगली इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, take care and happy journey.